है लो गाइज देखिए मेरा पिंक फ्लास रोज का कितना ब्यूटिफुल लग रहे हैं मेरे गार्डन में कई कलर के गुलाब है दोस्तों और इसके पर में कई बार वीडियो बना चुक्यूं येलो रेड पिंक और आप नए जो डवल कलर में रोज मेरे गार्डन में ग्रो हो आप मेरे चैनल को देखिए आपको पता चलेगा रोज के उपर मैंने कितनी वीडियो बनाई है और देखिए मेरे गार्डन का ये पिंक रोज ये भी कितना ब्यूटिफुल है ये देखिए इसे मैंने चोटी से पोर्ट में लगाया है और ये वाटरिंग के लिए मैं इसके जड़ों को अच्छे से पानी मिलता है और प्लाट भी सूकता है इसे पाइप प्लास्टिक के आप भी लगा सकते हैं समर में जिससे आपके प्लांट में ऐसे गरीन पतिया रहेगी क्योंकि पानी की कमी के कारण कई बार हमारे प्लांट सूक जाते और पतिया भी यलो होने लगती है देखिए कितने ब्यूटिफुल लग रहा है रोस प्लांट ऐसे आप भी अपने गार्डन में नई नेट एकडी लगाईए समर में मैं भी लगाती रहती हूं जो मैंने लगाया वो मैं आपको दिखा रही हूं मैंने ऐसे पाइप कई जगे लगा रहे हैं जिससे प् wrap भी लगाईडन के हर पतिया एसी green green रहती हैं कि और खुलसरत रहती है कि यह देखिए और गषस प्लांट में में जो एक आक्स्टर जो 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 हां से立 निकलती हैं पत्या निकलती जिससे हमारा प्लांट कम्हों हो जाता है उसे मैं कट करती रहती हूँ यह दीखिए मैंने क चोटी चोटी चीजों का ध्यान रखेंगे तो आपको समर में भी फ्लावरिंग मिलती रहेगी अपने रोस प्लांट से और सुखेवे फ्लावस जो हो जाते हैं उनको हमें तोड़ते रहना चाहिए ताकि हमारे प्लांट की अनरजी ना ले देखिए और धेरो प्लांट लगाईए रोस के और आपको अगर फ्लावस नहीं मिलते तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं थैंक्यू गाईज